हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और एक आज बहुत ही ज़रूरी बात करना है सभी अभ्यर्थियों के लिए, ध्यान से सुनेंगे, वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि हम लोग इसमें जानने वाले हैं कि पढ़ाई को कंटिन्यू कैसे रखें jssc cgl का, ठीक है, और किस प्रकार का बुक पढ़ें ताकि वो बेस्ट रहे, है ना। और आपको इसमें मैं अपना सारे नोट्स का भी सैंपल दिखाऊंगा, नागपुरी हो या हिंदी हो या फिर जीके जीएस का पेपर हो, सारे पेपर अभी मैं सैंपल दिखाऊंगा, ठीक है। और अब नहीं तो कब, मैं ये इसलिए लिखा हूँ कि बहुत सारे अभ्यर्थी सारे पढ़ा जितने भी पढ़ रहे थे वो पढ़ाई को छोड़ दिए हैं। वो सोच रहे हैं कि भाई फिर से जब एग्जाम डेट निकलेगा ना तो हम एक महीना में क्लियर कर देंगे। लेकिन सावधान, एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब आप आपका ऐसा सोच हो जाए ना तो फिर कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। क्योंकि अगर आप एक बार पढ़ के, ठीक है, आप उसको कंटिन्यूअस नहीं रखते हैं तो वो आपके लिए और भी हार्ड हो जाता है, ठीक है। आप सोचेंगे स्टोरी भाई तो याद हो जाते हैं, कोई नहीं, लेकिन जि-, जितने भी, अ, थ्योरी हैं वो तो याद नहीं होंगे ना। तो सारी चीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए, बेस्ट करने के लिए आपको कंटिन्यू रखने होंगे, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि भाई पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है तो कैसे। अभी हम देखेंगे कि jssc cgl का जीके जीएस पेपर और paper 2 hindi और nagpuri का सारी मैं सैंपल दिखाऊंगा, ठीक है। और आपको कंटिन्यूअस रखना है, ऐसा नहीं। देखिए एक धावक जो है, मैं हमेशा बोला करता हूँ, एक धावक सिर्फ 4 मिनट के रेस के लिए, 3 मिनट के रेस के लिए वो पूरा 3 साल मेहनत करता है। 2 मिनट के दौड़ के लिए तो सोच लीजिए, आप सोचेंगे कि भाई 2 मिनट दौड़ना ही है तो क्यों ना हम एक ही दिन में दौड़ के पास कर जाएंगे। ऐसा नहीं होता है, तो आपको मेहनत करने ही होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं अभी कि किस प्रकार से पढ़ाई करना है और कैसा नोट्स होना चाहिए हर एक स्टूडेंट के पास, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं नोट्स सैंपल। तो देखिए बायो का नोट्स हो गया, केमिस्ट्री का हो गया, इकोनॉमिक्स का, ज्योग्राफी का, हिस्ट्री का, ठीक है, all GK GS paper notes. तो सबसे पहले मैं बायो का देखूंगा, ठीक है। तो देखिए बायो का इस प्रकार का है, स्टार्टिंग से मैं दिखाऊंगा आपको क्या-क्या चीज़ इसमें मिलेगा। देखिए ये चीज़ आप लोग को रखना है हमेशा, ठीक है। पढ़ाई को कंटिन्यूअस रखने के लिए आपको दृढ़ संकल्पित होना अति आवश्यक है।
देखिए, ऐसा दृढ़ संकल्प हो, कोटि विघ्न यदि आए, तभी विकल्प न हो सके पूरन पूरन पाए। इसका अर्थ ये है कि हर एक व्यक्ति के पास ऐसा दृढ़ संकल्प होना चाहिए कि आप जो ठान लिए हैं, कितना भी रास्ते में कांटे क्यों ना आ जाए, विघ्न बाधाएं क्यों ना आ जाए, उसको आपको पार करने ही करने हैं, तभी विकल्प ना हो सके। आपको दूसरा विकल्प नहीं चुनना है। पूरन पूरन पाए, बिना पूरा किए हुए, यानी कि जो भी आप ठाने हुए हैं, संकल्प किए हुए हैं, उसको बिना पाए हुए आपके पास कोई भी विकल्प नहीं होना चाहिए, उसको पूरा करके ही आप रहें। ठीक है, तो देखिए बायो के नोट्स में जो है आपको ये सब सारी चीज़ मिलेंगे। ठीक है, देखिए ये सब जो है आपका सूचना है, सूचित किया गया है कि आपको इतने टॉपिक पढ़ाए जाएंगे। ठीक है, अब मैं नोट्स का जो है एक ये क्वालिटी मैं दिखा देता हूँ। देखिए एक विज्ञान चैप्टर 1 है ना, चैप्टर 1 जीव विज्ञान एक परिचय। ठीक है, जिसमें देखिए सारी चीज आपको बुक टाइप पे यहाँ मिलेगा। ठीक है, और इसको तैयार करने में बहुत मेहनत लगे हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ एकदम आपको छोटा सा में एकदम पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ये नोट्स तैयार किया गया है और ये जो है एक short notes digital hand written notes है। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते थे सर आप डिजिटल नोट्स लाइए। ठीक है, तो मैं हैंड रिटन नोट्स ही है बट डिजिटल है। ठीक है, आपको सारी चीज़ आपको यहाँ मिलेंगे, सारे नोट्स बहुत ही, ये बहुत ही बेस्ट है। तो ये आपका हो गया। जैसे देखिए यहीं चलते हैं, आपका चैप्टर 2 कोशिका विज्ञान है ना, इस प्रकार से हो गया। देखिए आप जितना भी जूम करेंगे, ये क्योंकि कंप्यूटराइज टाइपिंग है, आप जितना भी इसे ये कीजिए, जूम कीजिए, आपका वो साफ होगा। ठीक है, क्लियर उसमें आएगा ना। देखिए ये सारे नोट्स बायो का है टोटल। ये नोट्स तैयार करने में बहुत ही बहुत ही दिन लगे हैं, करीब 7 से 8 मंथ लगा है ये नोट्स को तैयार करने में। ठीक है, अब चलिए देखते हैं हम लोग ये केमिस्ट्री का notes. In the same chemistry का भी नोट्स जो है इसी प्रकार है। केमिस्ट्री का आप देख सकेंगे कि इतना हम लोग को पढ़ना है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। चैप्टर 1 देख लीजिए, सामान्य रसायन, और इसी प्रकार से है। देख लीजिए चैप्टर 2 परमाणु संरचना एवं रासायनिक बंधता, टोटल आपको यहाँ दिखाए गए हैं, टोटल नोट्स अवेलेबल है। ठीक है, इन द सेम आपकी जो है यहाँ इकोनॉमिक्स द, ये बोलिए तो बहुत ही बहुत ही ये टॉपिक जो है, ये जो नोट्स है, आई थिंक ये जो इकोनॉमिक्स है, समझने में थोड़ा कठिनाई होती है, लेकिन ये मैं इतना अच्छा नोट्स में लाया हूँ, आप देख सकते हैं। जब आप लेंगे इसे देखेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ओनली अगर सेपरेटली लिया जाता है तो 249 लगेंगे। यहाँ सारे कोर्स का जो है आपका लिखा गया है, बट आपको ओनली 999 में दिया जा रहा है, ठीक है। फिलहाल ऑफर की शाखाएं, अर्थशास्त्र की शाखाएं देख लीजिए, सारे ये नोट्स हैं, ठीक है, है ना, देख लीजिए। और चैप्टर 2 है आर्थिक समृद्धि एवं विकास। टोटल एकदम पूरे मेहनत के साथ ये नोट्स को तैयार कराया गया है। नेक्स्ट देखते हैं पॉलिटी, ज्योग्राफी का भी, ज्योग्राफी का देख लेते हैं। ज्योग्राफी का नोट्स है ये, इन द सेम इसी प्रकार से हम लोग देखेंगे, सारी चीज़ हम लोग को पढ़ने हैं। चैप्टर 1 में देखिए ना, ग्लोब वगैरह है, सामान्य भूगोल। पहले हम लोग विश्व का भूगोल पढ़ेंगे। और इसमें देखिए मैं स्टार्टिंग में ही लिख दिया हूँ कि आपको क्या-क्या चीज़ इस नोट्स में मिलेगा। पहले भारत, पहले विश्व का भूगोल, फिर भारत का भूगोल, ठीक है। फिर पर्यावरण, पारिस्थितिक, जैव विविधता के साथ संपूर्ण नोट्स है इसमें अवेलेबल है, ठीक है। तो इसमें जो है 235 पेज के हैं और ऑल नोट्स आर बेस्ट, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। आपको सारी चीज़ इसमें पढ़ाया गया है, देख लीजिए, ठीक है। तो आपको इसी प्रकार से पढ़ना है। अगर आप ये नोट्स को पढ़ लिए तो आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। देखिए वैदिक संस्कृति, ये भी, अ, हिस्ट्री का है। वैदिक संस्कृति क्या है, वेद से बना, वेद का अर्थ होता है ज्ञान। इसी प्रकार से सर्वप्रथम जर्मन संस्कृत विद मैक्स मूलर ने यहाँ जो है इस प्रकार से आपका यहाँ हिस्ट्री है, ठीक है। आपको इसी से क्लास भी होंगे, जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि भाई क्लास भी हो तो इसी नोट से क्लास भी होंगे, बट आपको ये दिखाना बहुत ज़रूरी था। पढ़ाई को हमेशा कंटिन्यूअस रखें, क्योंकि हर एक स्टूडेंट्स को, अभ्यर्थी को क्या होना चाहिए, दृढ़ संकल्पित होना चाहिए। चलिए देखते हैं लास्ट हम लोग का पॉलिटी नोट्स है, ये भी बहुत ही ज़रूरी होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, ठीक है। और इसमें जो भी क्लास कराए जाएंगे, देखिए इतने आपको क्लास कराए जाएंगे, ठीक है। यहाँ देखिए टोटल आपको यहाँ क्लास जो है ये टॉपिक वाइज यहाँ क्लास दिए गए हैं और अस्मिता मैम और आनंद सर इनके द्वारा ये सारे नोट्स को पढ़ाया जाएगा, ठीक है। लेकिन आप लोग नोट्स देखने से पहले ये आप देख सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए क्वालिटी के नोट्स हैं, सारे नोट्स बहुत ही बेहतरीन हैं। तो आपने तो नोट्स का सैंपल देख ही लिया और ये जो है तो नोट्स का सैंपल आप लोगों ने देख ही लिया। अब आप पे विचार करना है कि मुझे किस तरह से पढ़ाई करनी है, क्योंकि आप देखिए, आप नोट्स ले या नहीं ले, लेकिन आप पढ़ाई को हमेशा कंटिन्यू रखें। और ये सारे जो हैं नोट्स जो हैं एनसीईआरटी बेस है, और जितने भी आजकल प्रश्न पूछे जा रहे हैं जीके जीएस का, current affairs plus NCERT based है ना। तो यहाँ जो है आप पढ़ाई को हमेशा कंटिन्यू रखें। और जैसे CGL के लिए nagpuri paper 2 है तो एमसीक्यू टेस्ट अवेलेबल है ऑन ad classes app. 10,000 प्रश्नों का टेस्ट है जिसका फी है ओनली 299, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। सहायक आचार्य 1 2 5 और 6 2 8 दोनों के लिए कोर्सेज अवेलेबल है ऑन ad classes app. PDF के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं double eight six three double eight four two eight one पर। सारे कोर्स अवेलेबल हैं ad classes app पर, वहां जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, ऑल the best. सारे स्टूडेंट पढ़ाई को ना छोड़ें, एकदम पढ़ाई करते रहें। वही जोश जिस प्रकार से आपको न्यूज़ पता चलता है कि बस एक महीना एग्जाम का बचा हुआ है, इन the same way आपको तैयारी करते रहना है, ठीक है, हमेशा तैयारी करते रहना है। क्योंकि देखिए ये झारखंड सरकार है भाई, कुछ कहा नहीं जा सकता है कब क्या होगा। आप लोग जेपीएससी का एग्जाम देखे ही, क्या हुआ, ओनली 14 डेज में ये एग्जाम लिया गया भाई, तो कुछ भी हो सकता है। इसलिए ह-, हमेशा अपना ना कमर बांध के रहें। कमर बांध के अर्थ है कि हमेशा एकदम तैयार रहें। यस, हम लड़ने के लिए रेडी हैं, हम तैयार हैं, हम फोड़ डालेंगे, इस बार तो नहीं छोड़ेंगे। ऐसा इस प्रकार से दृढ़ संकल्पित होना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले क्लास की ओर। और हाँ, बनफूल भाग 1 और मंजर भाग 2 का क्लास स्टार्ट हो चुका है और JPSC mains nagpuri paper 2 का भी क्लास स्टार्ट हो चुका है। So join the ad classes, यानी कि ad Jharkhand classes और ad classes app, ठीक है। सारे कोर्स आपको ad classes app पे मिलेंगे, nagpuri paper 2 mains का भी, और आपको क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट सारे कोर्स यूट्यूब पर कराए जाएंगे। चलिए धन्यवाद।